एक बहुत बड़ी सोगार देने के लिए रदान मंत्री जी हमारे बीच में आने के लिए बहुत उच्छुख थे उसकी इच्छा थी कि मैं फिरोजपूर जाओ यहां की जन्ता की सुईधा के लिए सबसेंटर का सिरानियास करके आओ उसके अलावा दो हाइवे रेलवे पूर मिला के त्रासी हजार करोड का विकास कार्य का सिरानियास आज करने के लिए प्रदान मंत्री जी हमारे बीच में आ रहे थे उसकी बहुत इच्छा आप सब लोगों को मिलने की भी थी लेकिन कई कार्यों साथ प्रदान मंत्री जी हमारे बीच में उपस्तित नहीं हो रहे है लेकिन प्रदान मंत्री जी ने कहा है कि फिर से ये कार्यक्राम हम कैंसल नहीं कर रहे है ये कार्यक्राम को हम पोस्पोन कर रहे है और फिर आने वाले दिनों में प्रदान मंत्री जी ने इच्छा रखी है कि आप सब के बीच में वो अवर्ष्य आएंगे मैं आप सबीक से शमा चाहूंगा कि प्रदान मंत्री जी के कारणों से आपके बीच में नहीं पहुंच पाए है और यहां हम कारक्राम आज नहीं कर पाएंगे मैं आप सब के बीच में मैं फिर से एक बार एक्तरेट करता हूं और का रखरन करता हो एक बहुत बड़ी सोगार देने के लिए व्रदान मंत्री जी हमारे बीच में आने के लिए बहुत उच्छ थे उसकी इच्छा थी कि मैं फिरोज पूर जाओ यहां की जन्ता की सुर्धा के लिए एक पिजियाई का सब सेंटर सेंटर का सिरान्यास करके आओ उसके अलावा दो हाइवे रेलवे पूर मिला के 83,000 करोड का विकास कार्यका सिरान्यास आज करने के लिए प्रदान मंत्री जी अमारे बीच में आ रहे थे उसकी बहुत इच्छा आप सब लोगों को मिलने की भी थी लेकिन कई कार्यों सर्थ प्रदान मंत्री जी हमारे बीच में उपस्तित नहीं हो रहे है लेकिन प्रदान मंत्री जी ने कहा है कि फिर से ये कार्यक्राम हम कैंसल नहीं कर रहे है ये कार्यक्राम को हम पोस्पोन कर रहे है और फिर आने वाले दिनों में प्रदान मंत्री जी ने इच्छा रखी है कि आप सब के बीच में वो अवश्य आएंगे मैं आप सबीक से शमा चाहूंगा कि प्रदान मंत्री जी के कारणों से आपके बीच में नहीं पहुच पाए है और यहां हम कारक्राम आज नहीं कर पाएंगे आप सब के बीच में मैं फिर से एक बार विक्त्रेट करता हूँ और कारक्राम खत्म करता हूँ